सो हेलो व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबका आज के इस वीडियो में, जहां हम डिस्कस करेंगे सर क्या CA final Audit की जो MTP 1 आई थी फॉर may 24 exams, इसमें icai ने जितने भी नए क्वेश्चंस पूछे, जितने भी नए क्वेश्चंस पूछे सारे मैं आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस करके चलूंगा। प्लस सर मेरी बात हुई है आज icai के बीओएस पोर्टल में, तो उस, उनसे भी मैंने पूछा कि कुछ एक दो क्वेश्चंस ऐसे थे जिनके आंसर्स ना तो icai के स्टडी मटेरियल में है, ना ऑडिट प्रोनाउंसमेंट वाली जो बुक होती है वहां पे भी नहीं है, तो उस पर उनका क्या टेक है। तो उन्होंने ये सब बोला कि हम जब एमटीपी बनाते हैं ना, हम एमटीपी इसलिए बनाते हैं कि कहीं ना कहीं जब बच्चा ये एग्जाम दे तो उसको ये समझ आए कि यार उसको ना प्रेशर में नहीं आना, उसको कहीं ना कहीं ऐसे हड़बड़ाना नहीं है, so that the student is able to perform well in the final exam. हम इसलिए कुछ ऐसी तड़कती भड़कती चीजें डालते हैं। तो मैंने कहा यार ये देखो आपका पॉइंट ठीक है, मैंने कहा आपका पॉइंट ठीक है कि आप बच्चे को तैयार करना चाहते हो for the final exam, but बच्चा क्या है ना, बच्चा भी थोड़ा घबरा जाता है। तो आपने ना यही बात सीखनी है कि जो icai है उनका ये पर्सपेक्टिव है कि आपको घबराना नहीं है। icai कहता है आपको घबराना नहीं है। अगर आपको कोई ऐसी चीज मिलती है which is different, which is something which is different, जो आपने शायद नोट्स में नहीं करी, क्वेश्चन बैंक में नहीं करी, तो आप घबराना मत। उस चीजों को आपने towards the end of the paper करना है। उसको, उसके चक्कर में ये नहीं करना कि जो चीजें आती है उनको भी गड़बड़ करना है, नहीं, जो चीजें आती है उनको सबसे पहले करो, और जो चीजें आपको थोड़ी डिफरेंट लग रही है ना उनको आपने टुवर्ड्स the end करना है। तो अभी जब मैं आपके साथ ये एमटीपी डिस्कस करूंगा तो मैं आपको बताता चलूंगा कौन-कौन से ऐसे क्वेश्चंस थे जिनमें आपको अपना थोड़ा सा दिमाग लगा के आंसर लिखना था, थोड़ा कॉमन सेंस से आंसर लिखना था, और कौन सी ऐसी चीजें थी जिसमें icai थोड़ा इंटरप्रिटेशन बेस्ड चीजें एक्सपेक्ट कर रहा है। ठीक है बॉस, ठीक है सर। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग के साथ। सबसे पहले आता है क्वेश्चन नंबर 1। सर ये किसकी बात करता है? This question is based on your SA 501, जो बात करता है specific consideration for selected item, inventory count की बात करता है। ठीक है सर, देखो क्या कहता है। While conducting the statutory audit of Tasty Foods Limited, CA Careful, CA Careful has planned the attendance at physical inventory count of the company from 29th March to 31st March. Company किसके बिजनेस में है sir? Company is in the business of extracting the rice from paddy. तो पैडी का जो दाना होता है उसमें से राइस निकालने का काम करती है। इंटरनेशनल और डोमेस्टिक मार्केट में ये कैटर करके चलती है। जो इनका प्लांट है 20 एकड़ तक फैला हुआ है एनसीआर रीजन में, यानी दिल्ली एनसीआर का जो रीजन है। Paddy is contained in the jute bags. ठीक है, जो हमारा पैडी है वो जूट में, बैग्स में आता है, स्टैंडर्ड साइज है और ये हम डीलर एजेंट से परचेज करते हैं। It is stored in the heaps on the pallets, यानी बेसिकली एक बात बोल रहा है पैलेट करके कोई वुडन स्ट्रक्चर रहेगा, उसी के ऊपर ये सारी बोरियां रखते चले जाते हैं। ठीक है सर, ये एक ओपन एरिया में है जिसको प्रोटेक्टिव शीट से कवर कर रखा है बचाने के लिए, प्लस ये स्टील के बर्तनों में भी रखा जाता है। तो एक, एक हमारा पैडी कहां पड़ा है सर? एक हमारा पैडी पड़ा है ओपन एरिया में, दूसरा हमारा जो पैडी है ये पड़ा है stock steel silo. Steel silo क्या होता है? इन्होंने बताया साइलो का मतलब है स्टील के बर्तन। स्टील के बर्तन होते हैं तो सर अब स्टील के बर्तन में कैसे पता लगेगा पैडी कितना है? तो ये कहता है जो स्टील साइलो होता है ना उसमें जितना पैडी होता है वहां तक निशान आ जाता है। अब ये जो निशान होगा इसके बेसिस पे हम मेजर करते हैं कि पैडी कितना रहेगा। ठीक है सर, Company mainly produces 3 rice brands, Raja, Shahzada, ये डोमेस्टिक मार्केट के लिए, और जो इंटरनेशनल मार्केट है उसके लिए है Badshah, Badshah, ओ Badshah। Process of obtaining the rice from paddy consist of 3 steps. ये कहता है वेरियस स्टेप्स, सॉरी। इसमें पैडी को साफ करते हैं, उसका बाहर का वो जो लेयर होती है उसको निकालते हैं, ठीक है, एंड उससे, उससे मिलते हैं ब्राउन राइस जो सेहत के लिए अच्छे होते हैं। फिर ये ब्राउन राइस को क्या करते हैं, सफेदी लगाते हैं, वाइटनिंग करते हैं, पॉलिशिंग करते हैं, उसकी ग्रेडिंग करते हैं, एंड अल्टीमेटली सॉर्टिंग करके पैकेजिंग करके ये मशीनरी से इसको निकालते हैं। ठीक है sir. Company's management has prepared a set of instructions and procedure to be followed for recording and controlling the results of company's physical inventory count. अब यहां से आपको फील आनी चाहिए सर किसकी, एस ए 501 की। जब एस ए 501 पढ़ते हैं तो मुझे बताओ सबसे पहले गोली ने क्या किया था। जो हमारा गोली इन्वेंट्री काउंट के लिए जाता है तो सर सबसे पहले वो क्या करता है, वो एंटिटी के जो इन्वेंट्री काउंट इंस्ट्रक्शंस होते हैं ना उन्हीं को इवेल्युएट करता है कि क्या ये इंस्ट्रक्शंस प्रॉपर है या नहीं। तो अब देखो ये इंस्ट्रक्शंस में क्या दे रखा है। फिजिकल इन्वेंट्री काउंट, जो फिजिकल इन्वेंट्री काउंट है इसको सुपरवाइज कौन करेगा, ये कहता है by a responsible officer responsible for storage function. मुझे आप एक बात बता दो, मुझे आप एक बात बता दो, अगर मैं कहूं पेपर आपने लिखना है और पेपर की चेकिंग भी आपने ही करनी है, तो क्या आप अपने आप को पूरे में से पूरे नंबर दे दोगे? Answer is yes. ये हम इन्वेंट्री काउंट करते क्यों हैं सर? इन्वेंट्री काउंट इसलिए किया जाता है कि ये देखने के लिए जो इन्वेंट्री फिजिकली प्रेजेंट है, जो इन्वेंट्री फिजिकली प्रेजेंट है वो ठीक है कि नहीं। तो जो बंदा इन्वेंट्री का ख्याल रख रहा है वही चेक करेगा क्या? वही चेक करेगा क्या? क्या पता स्टोरेज मैनेजर ही बेवफा हो, जो स्टोरेज मैनेजर है वही बेवफा हो, वही इन्वेंट्री की चोरी कर रहा हो और वही काउंटिंग करेगा, तो ऐसे थोड़ी चलेगा सर। काउंटिंग किसी और को करनी चाहिए, काउंटिंग किसी और को करनी चाहिए, जनरली ये फाइनेंस वाले लोगों को करनी चाहिए। तो पहली चीज तो यहां दिक्कत मिल गई, ठीक है सर। दूसरा ये कहता है there should be no disturbance. ये कहता है there should be no disturbance to the routine process of receiving the goods and dispatch during the counting time. मुझे एक बात बता दो आप सारे बच्चे, जब इन्वेंट्री काउंट चलता है क्या गुड्स की एंट्री और एग्जिट अलाउड होती है? आपने भी इन्वेंट्री काउंट अटेंड किया होगा अपने आर्टिकलशिप में, हाँ सर। क्या ये सब चीजें अलाउड होती है? The answer is no. Disturbance तो भाड़ में गई, अलाउड ही नहीं होता। जब आप इन्वेंट्री काउंट कर रहे हो आप इसके लिए डेजिग्नेटेड 2 टू 3 डेज ले लेते हो और इसके बीच में कोई इनवर्ड आउटवर्ड अलाउड नहीं होता, ठीक है। ये, ये दूसरी गलत बात। तीसरी सर, ये कहता है काउंटिंग प्रोसेस जो होगा वो कौन करेगा? ये कहता है 3 डिफरेंट टीम्स करेंगी, ठीक है sir. Each for counting, verifying the raw material, work in progress and finished goods. ये कहता है हमने 3 मेंबर्स की टीम बनाई। अब ये मेंबर में कौन है ये किसको क्या पता यार, कौन है ये 3 मेंबर में? बाहर से कोई चुन्नू मुन्नू टिन्नू को उठा के ले आऊं?
वो, वो कर देंगे इन्वेंट्री काउंट। नहीं सर, यहाँ पे डिटेल्स मिसिंग है, कहीं ना कहीं यहाँ पे डिटेल्स मिसिंग है कि कौन है ये मेंबर, कहाँ से आते हैं ये लोग। ठीक है सर, ये कहता है paddy in the steel silos is to be estimated using their capacity. मुझे एक बात बता दो, ऊपर क्या था सर, साइलो में ना कैपेसिटी के हिसाब से नहीं कर सकते। कैपेसिटी तो मान लो इसकी पूरी की 20 किलो है, कैपेसिटी तो 20 किलो है, बट जो पैडी है उसका मार्क तो सिर्फ 10 किलो तक आ रहा है। तो अगर मैंने कैपेसिटी के हिसाब से कर ली काउंटिंग तो ज्यादा काउंटिंग नहीं हो जाएगी? हाँ सर हो जाएगी। तो कहीं ना कहीं जो इनका प्रोसीजर है of counting the, uh, paddy in the steel के बर्तन, ये गलत है सर। कैपेसिटी के हिसाब से नहीं होना चाहिए, मार्क के हिसाब से होना चाहिए। अब अगला पॉइंट देखो, quantity of work in progress is to be estimated considering the plant capacity as a whole. अब आप मुझे बता दो सारे बच्चे, क्या प्लांट की कैपेसिटी के हिसाब से वर्क इन प्रोग्रेस होता है या जिस स्टेज ऑफ प्रोडक्शन पे आइटम होता है? जिस स्टेज ऑफ प्रोडक्शन पे आइटम होता है उसके हिसाब से वर्क ऑफ वर्क इन प्रोग्रेस होता है। सर जिस स्टेज ऑफ प्रोडक्शन पे होता है उसके हिसाब से वर्क इन प्रोग्रेस होता है। ऐसे प्लांट की कैपेसिटी के हिसाब से कैसे वर्क इन प्रोग्रेस करें? Bad thing. Last point, responsible officer should ensure that the stocks have been counted और verified in all the areas. ये कह रहा है आपने सारे एरियाज कवर करके चलने हैं। मैंने कहा वेरी गुड, ठीक है। Before proceeding to attend the physical inventory count, you have to evaluate management instructions and procedures sent to CA careful as stated above. आप इसमें कुछ मॉडिफिकेशन, एडिशन और रिमूवल बता सकते हो। मैंने कहा ठीक है। अब सारे बच्चे आ जाओ पॉइंट्स पे। सर इतने सारे पॉइंट्स दे रखे हैं, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा 5 नंबर का, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा 5 नंबर का। आप कोई भी ढंग के 5 पॉइंट लिख सकते हो। और मैं एक बात बताऊं ना, ज्यादा दिमाग खुद का नहीं लगाना, ज्यादा दिमाग खुद का नहीं लगाना, ऑप्शन जो भी पॉइंट्स हैं इसी में से उठाओ। सर कैसे? मुझे एक बात बताओ, यहां से स्टार्ट करते हैं। कहां से बात, बात शुरू हुई थी स्टॉक की? यहां से। ये कहता है जो पैडी है ये जूट बैग में है, ठीक है सर। अब ये जो पैडी है क्या ये सिर्फ स्टील साइलोज में था या ओपन एरिया में भी था? सर ओपन एरिया में था, इन्होंने ओपन एरिया को तो कवर ही नहीं किया। तो एक पॉइंट आप ये उठा के डाल सकते हो कि स्टील साइलोज की बात तो तुमने कर दी, ओपन एरिया की बात नहीं करी, तो ओपन एरिया वाला पॉइंट आ जाएगा, ठीक है सर। उसके बाद इन्होंने कहा कि वर्क इन प्रोग्रेस को आपने ठीक से कैलकुलेट नहीं किया। Work in progress should be on the basis of stage of production, not on the plant capacity as a whole. तो जितने भी पॉइंट्स हैं ना, इनमें जो जो गलती आप निकाल सकते हो बस ये निकाल दो। अगर आपने 5 से 6 पॉइंट इज्जत से लिख दिए, आपका आंसर मैच हो जाएगा। तो देखो कितने पॉइंट्स अपने मैच हो सकते हैं। सबसे पहले ये कहता है inventory count should be supervised by responsible officer. Generally ये फाइनेंस डिपार्टमेंट से होता है। अगर आप स्टोर इंचार्ज जो है, स्टोर इंचार्ज जो है उससे काउंटिंग कराओगे तो वो गलत कर देगा। पर सर स्टोर इंचार्ज भी हमारी मदद कर सकता है। कैसे? अब फाइनेंस डिपार्टमेंट वाला उसको तो पता नहीं है कहां पे कौन सा पैडी रखा है। हाँ, तो फाइनेंस डिपार्टमेंट वाले बंदे को ये हेल्प कर सकता है। जो स्टोर इंचार्ज है वो उसकी हेल्प कर सकता है, तो he can be present for coordination and facilitation. ठीक है सर। उसके बाद मैंने आपको क्या बताया था सर, ये डिस्टर्बेंस वाला इनवर्ड आउटवर्ड तो अलाउड ही नहीं होना चाहिए। तो अगला पॉइंट देखो क्या कहता है, During the inventory count process inward and outward movement of the good should not be allowed, इसको तो अलाउ ही नहीं करना चाहिए बिकॉज कहीं ना कहीं जो इन्वेंट्री काउंट के रिजल्ट्स हैं वो इससे खराब हो जाएंगे। ठीक है सर। अगला पॉइंट कहता है जो इंस्ट्रक्शन थे कि टीम बनाएंगे, मेंबर लाएंगे, अरे भाई ये कौन से मेंबर हैं, कहाँ के मेंबर हैं, तो ये कहता है member should be from the department जिनका स्टोरेज से कोई लेना देना नहीं है, जिनका स्टोरेज से कोई लेना देना नहीं है उन लोगों को लेके आओ। ठीक है सर, फाइनेंस डिपार्टमेंट से ला सकते हो। इनकी ड्यूटीज आप सेपरेटली फिक्स करो कि कौन काउंटिंग करेगा, कौन इन काउंट्स को रिकॉर्ड करेगा। ठीक है, एंड जहां जहां काउंटिंग खत्म होती जाए वहां लिख दो कंप्लीट, ताकि वापस वहां की चेकिंग ना हो और काम डन हो जाए। ठीक है सर। अब सर इसके बाद ये तीन पॉइंट्स तो अगर आप समझ गए हो कि क्वेश्चन ही हमने उठा लिए। ठीक है, अब एक डिफरेंट पॉइंट आता है, ये कहता है जो काउंट शीट्स है ना, जो आप काउंट शीट्स हैं उसमें आप बताओ क्या डिस्क्रिप्शन ऑफ प्रोडक्ट है, एंड ये आप कंपनी के रिकॉर्ड्स जो इन्वेंट्री रिकॉर्ड्स है वहां से निकालो। तो हम क्या करते हैं ना, जैसे हम इन्वेंट्री काउंट के लिए जाते थे आर्टिकलशिप में, तो हम क्या करते थे, जो एंटिटी के अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स होते हैं, वो जो एक्सेल आती है ना क्लाइंट से, हम उसका प्रिंट ले लेते थे, हम उसमें you can say columns बनाते थे। सर कॉलम्स क्या बनाते थे, ध्यान से समझना। एक तो सीरियल नंबर लिया, ठीक है सर, ऐसे वन टू थ्री करके डालना शुरू कर दिया। अब यहां पे आ जाएगा डिस्क्रिप्शन ऑफ द प्रोडक्ट, जो आपका स्टॉक है उसकी डिस्क्रिप्शन आ जाएंगे। फिर आएगा sir quantity in the books, and फिर आता था quantity in the physical verification. तो ये कह रहा है जो आपकी काउंट शीट है ना, इसमें ये तीन चीजें तो पहले से ही भरी होंगी। हाँ सर, ये सब चीजें तो पहले से भरी होंगी, आपने बस इन चीजों को फिल करते हुए चलना है, आपने बस इन चीजों को फिल करते हुए चलना है। और अगर यहाँ पे कोई इशू मिलता है तो इशू वगैरह को बताओ, और इसका रीजन भी आपने फिर बताते हुए चलना है, क्या रीजन है वेरिएंस का। तो इस तरह से इन्वेंट्री काउंट की पूरी शीट आप रेडी करते हैं। तो वही बात इन्होंने जो हम प्रैक्टिकली करते हैं आर्टिकलशिप में, उसको एक लाइन अलग से बना दी, जिसका क्वेश्चन में ऐसा कुछ नहीं था रेफरेंस कि आपको ये लिखना है, बट इन्होंने एडिशनली डाला है। ठीक है सर। फिर ये कहता है मैनेजमेंट इंस्ट्रक्शंस आर साइलेंट, कि टीम मेंबर्स कैसे अपने वर्क के लिए प्रोसीड करेंगे, कैसे डिफरेंट सेक्शंस और स्टोरेज एरियाज में जाएंगे, ये भी इन्होंने एक एडिशनल पॉइंट डाला जिसका क्वेश्चन से थोड़ा लेना देना ज्यादा नहीं था। अब ये कहता है जो क्वेश्चन से लेना देना वाला पॉइंट है, एक और आ गया, कहता है आपने ओपन एरिया की तो बात कर ली, ओ सॉरी आपने स्टील साइलो की तो बात कर ली, आपने ओपन एरिया की तो बात ही नहीं करी। So management instructions are silent कि ओपन में जो इन्वेंट्री पड़ी है उसको कैसे काउंट करोगे। तो सर उसको कैसे काउंट करेंगे, जितने बैग्स पड़े हैं उन सबको काउंट कर लो और बैग की जो कैपेसिटी है उससे मल्टीप्लाई कर दो तो आपको टोटल कैपेसिटी पता चल जाएगी। तो ये कहता है नंबर ऑफ बैग्स को काउंट कर लो, वेट ऑफ स्टैंडर्ड बैग आपको पता ही है, मल्टीप्लाई करके पैडी की वैल्यू निकाल लो। ठीक है सर। तो अगर मैं बोलूं एक दो तीन एंड चार पॉइंट हमने क्वेश्चन से लॉजिकली निकाले। ठीक है सर।
अब स्टील साइलो वाला पॉइंट भी क्वेश्चन में था कि आप क्या कह रहे थे कि स्टील साइलो की कैपेसिटी पे कर लेंगे, मैंने कहा नहीं, जो उस पे दाग लगे हैं, दाग अच्छे हैं, जहां तक दाग लगा इसका मतलब वहां तक पैडी भरा है, वहां की कैपेसिटी के हिसाब से आप इसको कैलकुलेट करके चलो, ठीक है सर। उसके बाद ये कहता है वर्क इन प्रोग्रेस आपको हर स्टेज ऑफ प्रोडक्शन के हिसाब से देखना चाहिए, प्लांट की कैपेसिटी के हिसाब से नहीं। तो तीन और तीन, देखो छह पॉइंट मैंने क्वेश्चन से निकलवा दिया आपके। डन सर, क्लियर है? क्लियर है सर। अब इन्होंने फिनिश्ड गुड्स का एडिशनल अपनी वजह से पॉइंट डाल दिया कि आपने इनको कैटेगरी वाइज चेक करके चलना है। फिर ये कहता है इंस्ट्रक्शन कोई नहीं है डैमेज और ऑब्सोलीट स्टॉक का, तो इसके लिए भी इंस्ट्रक्शंस होना चाहिए। काउंट शीट्स जो है, जो भी बंदा काउंट कर रहा है उसको साइन कर लेनी चाहिए। एंड लास्ट में ये कहता है जहां जहां काउंटिंग कंप्लीट हो जाए वहां पे आप मार्क वगैरह लगा के चलो कि यहाँ की काउंटिंग हो गई। तो सी मैं बताऊं ना, प्रॉब्लम्स हैं सबके साथ, बस सॉल्यूशन की है बात। तो मैंने आपको बता दिया कैसे सॉल्यूशन निकालना है। जब भी आपका इस तरह से कोई डिफरेंट क्वेश्चन एग्जाम में आए, आप जितना हो सके पॉइंट्स को क्वेश्चन में से उठाओ। ट्रस्ट मी, अगर पांच नंबर का भी क्वेश्चन आता है और आपने थोड़ी सी ऐसी स्मार्टनेस दिखाई, क्या हम तीन से चार नंबर स्कोर कर सकते हैं? हाँ सर, कर सकते हैं। कब कर पाएंगे? जब हम एक कूल काम माइंड से आगे बढ़ेंगे। क्लियर है? क्लियर है सर। एंड ट्रस्ट मी ना, ऐसे क्वेश्चंस ना अपॉर्चुनिटी बनते हैं। जब ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं क्या होता है ना, बाकी लोग तो घबरा जाएंगे, आपने घबराना नहीं है, ठीक है? ठीक है सर। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर टू, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। सारे बच्चे एक बार फटाफट क्वेश्चन वन को गो थ्रू करो, then let's begin with question two. हाँ जी मित्रों, अब ये जो क्वेश्चन है ना, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, इतना सीखने को मिलेगा ना, मजा आ जाएगा। देखो क्या कहता है, जब आप ऑडिट कर रहे थे CGX limited which is a listed company, CA Srishti notices that the company has extinguished following material liability. कुछ ऐसी मटेरियल लायबिलिटी है जिसको कंपनी ने एक्सटिंग्विश कर दिया। सर एक्सटिंग्विश कर दिया मतलब इनको आपने अपनी बुक से उड़ा दिया, इनको आपने अपनी बुक से उड़ा दिया, राइट ऑफ कर दिया, जो वर्ड आपको ठीक लगे बोल दो, बट कंपनी ने इन लायबिलिटीज को हटा दिया। सर इसका मतलब सेटल हो गई होंगी। आप लायबिलिटी को अपनी बुक से कब हटा सकते हो? जब सेटल हो गई हो। देखते हैं सेटल हुई कि नहीं। तो ये कहता है हमने इनको उड़ा दिया यूनिलेटरली। सर यूनिलेटरली मतलब एक तरफा। सर ये एक तरफा तो कुछ अलग ही लग रहा है। अरे एक तरफा मतलब हमें लायबिलिटी किसको पे करनी थी? क्रेडिटर को। तो बिना क्रेडिटर से बात करे, बिना क्रेडिटर से नेगोशिएशन करे, आपने इन लायबिलिटीज को उड़ा दिया without entering into any settlement with the creditor and reported these amounts as other incomes. आप समझ रहे हो क्या किया है? एंट्री क्या पास करी है सर? एंट्री पास करी liability debited to other income. Oh my god, PNL को क्रेडिट कर दिया, बोला लायबिलिटी गई, पीएनएल क्रेडिट। सारे बच्चे मुझे एक बात बताओ, क्या ये सही लग रहा है? Answer is no. तुम अगर ऑडिटर होते तो क्या करते सर? मैनेजमेंट का गला पकड़ते। हम मैनेजमेंट का गला पकड़ते कि भाई ये लायबिलिटीज क्या है। तो मैनेजमेंट ने आपको बताया, देखो क्या कहता है मैनेजमेंट, कहता है एक लायबिलिटी थी रॉ मटेरियल की साढ़े तीन करोड़ की, बट ये रॉ मटेरियल बड़े ही बेकार क्वालिटी के थे, तो हमने, और रेट्स का भी डिफरेंस था, तो हमने इसको सेट ऑफ मार दिया, ठीक है सर। दूसरा कहता है कैपिटल गुड्स की लायबिलिटी थी दो करोड़ रुपए की, ये भी बड़े डिफेक्टिव कैपिटल गुड थे, तो लगभग साढ़े पांच करोड़ की लायबिलिटी इन्होंने यूनिलेटरली उड़ा दी विदाउट एनी You can say what, uh, settlement with the creditor. अब मुझे बताओ कौन सा ऐसे है जो आपको अलाउ करता है क्रेडिटर से बात करने के लिए? कौन सा ऐसे है जो आपको बोलता है क्रेडिटर से बात करने के लिए? सर ऐसे 505 एक्सटर्नल कंफर्मेशन। कहीं ना कहीं ऑडिटर को क्रेडिटर से कंफर्मेशन ले लेनी चाहिए कि क्या आप ये पैसे कंपनी से मांगोगे तो नहीं, क्या आप ये पैसे कंपनी से मांगोगे तो नहीं। तो देखो क्या कहता है मैनेजमेंट का ये ओपिनियन है that these dues are no longer payable, हमको पे करने की जरूरत ही नहीं है। तो अगर हम इन लायबिलिटीज को रिटेन करते हैं ना तो हमारे बुक्स में लायबिलिटीज ओवरस्टेट हो रही हैं। अच्छा, extinguishment of the liabilities was made by the company as per normal trade practice and outstanding, outstanding जो बैलेंस थे they were return, return back after stopping the dealing with the creditor. अब शी, शी कौन है सर? शी है सृष्टि जो हमारी ऑडिटर थी। इसने कहा कि यार बात तो सही है, अब मुझे क्रेडिटर से पूछना चाहिए, तो इसने ना 505 लगाया। इसने कहा मैं एक्सटर्नल कंफर्मेशन भेजूंगी क्रेडिटर को, बट मैनेजमेंट कहता है हम तो नहीं भेजने देंगे। मैनेजमेंट कहता है हम तो नहीं भेजने देंगे। इससे क्या होगा ना, क्रेडिटर को लगेगा, क्रेडिटर को मौका मिल जाएगा, क्रेडिटर को मौका मिल जाएगा of a proof of the existence of liability. आप मुझे एक बात बता दो सारे बच्चे, क्या चल रहा है, क्या चल रहा है, क्या चल रहा है सर, क्या चल रहा है? सबसे पहली चीज ये चल रही है, मैनेजमेंट ने लायबिलिटीज उड़ा दी बिना क्रेडिटर से डिस्कस करे। क्या आपका एफआर का ज्ञान आपको ये अलाउ कर रहा है? सबसे पहले तो ये बताओ, मैं कहता हूं ऑडिट साइड गया, आकाश सर को बुलाओ, आकाश सर को बुलाओ, मुझे बताओ आपका एफआर का जो ज्ञान है वो आपको ये अलाउ करता है? Answer is no sir, FR का ज्ञान अलाउ नहीं करता। तो सबसे पहले तो आपका जो एफआर का ज्ञान होगा ना लायबिलिटी को लेके, वो आपने अपने आंसर में लिखना होगा। ठीक है, मैं हरे हरे से लिख रहा हूं, जो जो बातें आपने स्टेप बाय स्टेप लिखनी है। सबसे पहले तो लायबिलिटी को लेके जो आपने एफआर में सीख रखा है वो बताना पड़ेगा, वो क्या बताना है मैं आपको भी बताऊंगा। ठीक है सर, दूसरी चीज, दूसरी चीज क्या है सर? दूसरी चीज है S A 505 external confirmation. जब भी आपको एक्सटर्नल कंफर्मेशन भेजनी है और मैनेजमेंट मना करती है, मैनेजमेंट मना करती है तो आप उससे रीजन समझते हो, what is the reason for not allowing. वो रीजन कहीं ना कहीं रीजनेबल होना चाहिए, उसके रिगार्डिंग आप ऑडिट एविडेंस लेते हो। यहां पे मुझे ऐसा कोई ऑडिट एविडेंस नहीं दिख रहा, कोई रीजन रीजनेबल नहीं दिख रहा। तो सर क्या होता है फिर इसके केस में हम टीसीडब्ल्यूजी के पास जाते हैं, प्लस इसकी इंप्लीकेशन देखते हैं in our audit report as per S A 705। इसने खुद बोल दिया मटेरियल है तो ऑडिट, ऑडिट रिपोर्ट मॉडिफाई तो होगी। ठीक है सर, पहली चीज हो गई लायबिलिटी, दूसरा हो गया 505 का तड़का। तीसरी चीज क्या है सर? तीसरी चीज है ये कह रही है कि मैं इसको की ऑडिट मैटर में डालूंगी। आप मुझे बताओ मॉडिफाई करने की जगह, मॉडिफाई करने की जगह क्या मैं किसी चीज को की ऑडिट मैटर में डाल सकता हूं? नहीं सर, शुभम सर ने सिखाया था key audit matter is not a substitute, key audit matter is not a substitute of DMRS. ये डीएमआरएस क्या था? Disclosure in the financial statement, वो तो होंगे ही, उसको, उसको ये नहीं कि डिस्क्लोजर हटा के की ऑडिट मैटर डाल दिया। Modified opinion as per S A 705, reporting as per S A 570 going concern and separate opinion on individual matter. तो जब आपको मॉडिफाई करना है एज पर एस ए 705 तो आप की ऑडिट मैटर नहीं डाल सकते। ये तीन बातें आपने अपने आंसर में लिख के चलनी है, खुश हो जाएगा एग्जामिनर। अब देखो क्या कहता है, ये कहता है liability is a present obligation, ठीक है सर। प्रेजेंट ऑब्लिगेशन की आपको आगे जाके पैसे देने पड़ेंगे, यानी ट्रांसफर करने पड़ेंगे इकोनॉमिक रिसोर्सेज, बिकॉज पास्ट में आपने कुछ परचेजेस करी हैं, कुछ इवेंट्स करें जिस वजह से आपको आगे जाके पैसे देने हैं, ठीक है सर। ये कहता है कि कई बार आप ऑब्लिगेशन को फुलफिल ना करके, आप ऑब्लिगेशन को फुलफिल ना करके भी लायबिलिटीज को सेटल कर सकते हो सर। कैसे? जब आप सामने वाली पार्टी के साथ नेगोशिएशन कर लो, ठीक है सर, या आप अपनी ऑब्लिगेशन किसी थर्ड पार्टी को दे दो। तीन चार तरीके हैं लायबिलिटीज को सेट ऑफ करने के, सेटल करने के विदाउट पेमेंट। तो कहता है पहले तो आपने नेगोशिएशन कर लिया, दूसरा आपने किसी थर्ड पार्टी को भेज दिया, तीसरा कहता है आपने इस लायबिलिटी को दूसरी लायबिलिटी से रिप्लेस कर दिया। फॉर एग्जाम्पल मैंने बैंक से लोन ले रखा था, मैंने कहा इस लोन को रिप्लेस करके कोई नया लोन दे दो, तो उसको रिप्लेस कर दिया विद अनदर ऑब्लिगेशन। तो तीन तरीके ध्यान रखना, जल्दी से बताओ क्या क्या सर। सबसे पहले नेगोशिएशन, दूसरा है ट्रांसफर एंड तीसरा है रिप्लेसमेंट, ठीक है। नेगोशिएशन, ट्रांसफर, रिप्लेसमेंट, ये तीन तरीके हो गए। ये तो हो गया सर एफआर का ज्ञान जो आपने हमको बोला था, ठीक है। अब मुझे बताओ क्या यहाँ पे कोई सेटलमेंट हुई है? नहीं। क्या थर्ड पार्टी को लाइबिलिटी दी है? नहीं। क्या कोई अनदर ऑब्लिगेशन है? नहीं। इसका मतलब गलत काम किया तुमने। अब सर एक बात बताओ, such an accounting treatment is questionable and against the conceptual framework of Ind AS. पहला पार्ट तो हो गया। दूसरी बात कहता है S A five zero five external confirmation, जब जब मैनेजमेंट मना करती है तब आपने क्या करना है, थोड़ा अलर्ट रहना है। एंड अगर आपको लगता है रीजन वैलिड और रीजनेबल नहीं है तो आपने ऑल्टरनेट प्रोसीजर देख करने हैं। ऑब्वियसली बात है जब मेन ऑडिट प्रोसीजर नहीं हो पाएगा तो ऑल्टरनेट करेंगे। ऑल्टरनेट से भी अगर ऑडिट एविडेंस नहीं मिलता तो टीसीडब्ल्यूजी को बताते हैं। एंड लास्ट में हम कहां जाते हैं, modify the opinion as per S A seven zero five. क्या ये बेसिक बात समझ आती है? हाँ सर समझ गए। अब लास्ट में कहता है कि 705 का तड़का क्या लग सकता है सर इसमें? ऐसे 705 के चाहो तो अपने नोट्स खोल लो, ठीक है सर। ऐसे 705 में एक टॉपिक आता है circumstances, circumstances which are related to limitation on scope, जिनकी वजह से कहीं ना कहीं लिमिटेशन ऑन स्कोप आ जाता है। इसमें तीन तरह के सर्कमस्टेंसेस आते हैं। एक तो limitations which are imposed by the circumstances, ठीक है, कहीं ना कहीं सर्कमस्टेंसेस की वजह से लिमिटेशन हो रही है। दूसरा कहता है ये जो लिमिटेशन है ये ऑडिट के प्रोसीजर्स की वजह से, ऑडिटर के प्रोसीजर की वजह से। एंड तीसरा कहता है लिमिटेशन जो लगाई है ना ये मैनेजमेंट ने लगाई है, ठीक है। ये बेसिकली टॉपिक जो नाम है उसका नाम है example, examples of cases of limitation on scope. तो ये कहते हैं तीन लोग लिमिटेशन लगा सकते हैं, हालात, ऑडिटर के प्रोसीजर और मैनेजमेंट। जो मैनेजमेंट के पॉइंट्स हैं उसमें साफ-साफ लिखा है कि या तो वो ऐसे 501 नहीं करने दे रही, यानी इन्वेंट्री काउंट अटेंड नहीं करने दे रही, या वो आपको ऐसे 505 नहीं करने दे रही, एक्सटर्नल कंफर्मेशन नहीं भेजने दे रही। तो ये ज्यादा इतना डीप जाने की भी जरूरत नहीं है, सीधा बोलो हमको ऑडिट एविडेंस नहीं मिल रहा, इंपैक्ट मटेरियल है, तो कहीं ना कहीं ओपिनियन मॉडिफाई करना पड़ेगा। क्या इतनी सी बात समझ आती है? हाँ सर। अब आप 701 में ये बोलोगे जो मैंने आपको बात बताई कि की audit matter is not a substitute of modified opinion, आपको अपना ओपिनियन मॉडिफाई करना ही करना चाहिए। तो ये थ्री स्टेजेस में आपने आंसर लिखना है, जल्दी से बताओ क्या। सर सबसे पहले तो अकाउंटिंग गलत है, सबसे पहले तो अकाउंटिंग गलत है, और दूसरी चीज क्या आएगी 505 एक्सटर्नल कंफर्मेशन, जिसकी हिंट भी दी है क्वेश्चन ने, ठीक है। तीसरी चीज ये है, तीसरी चीज ये है क्योंकि इंपैक्ट मटेरियल है और मटेरियल मिसस्टेटमेंट है, तो आप अपना ओपिनियन मॉडिफाई करोगे, उसमें की ऑडिट मैटर नहीं दे सकते। ये चार सिंपल बातें अगर आपने अपने आंसर में लिख दी तो एग्जामिनर खुश हो जाएगा। इस तरह के जो क्वेश्चंस हैं इसको डील करने के लिए क्या तरीका है सर? प्रैक्टिस, प्रैक्टिस और प्रैक्टिस। एकदम खुले दिमाग से बस आपने एग्जाम में बैठना है एंड ट्रस्ट मी चीजें हो जाएँगी। मुझे भी बता दो, अगर सपोज चलो मैंने चार बातें ना भी बताई होती, मैं बताऊँ आप क्या मिस आउट करते हैं? हाँ सर, हम ये शायद लायबिलिटी वाली थ्योरी लिखना भूल जाते। तो अब जब आपने क्वेश्चन कर लिया है तो एटलीस्ट आपने एक जजमेंट बना ली कि अगर इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो मुझे थोड़ा एफआर का मान लिखना पड़ेगा। समझ गए सर? 705 तुम लिख देते, ऐसे 505 तुम लिख देते, 701 तुम लिख देते, बस ये एक एडिशनल चीज ही तो थी। तो 5 में से 3 से 4 नंबर तुम वैसे भी ले आते, हमने बस इस क्वेश्चन को करके कुछ एडिशनल इकट्ठा कर लिया। क्लियर है? क्लियर है सर। अब आ जाओ सारे के सारे बच्चे क्वेश्चन नंबर 3। सर ये क्या कहता है? This is a very very different question. कहीं ना कहीं पता नहीं भाई एस क्यू सी वन को लेके icai के मन में क्या चल रहा है, ठीक है। पूरा चैप्टर डालते हैं पहले स्टडी मटेरियल में, उसके बाद उसमें से कुछ नहीं पूछा, उस स्टडी मटेरियल वाले चैप्टर से कुछ नहीं पूछा, उठाते हैं ये ऑडिट प्रोनाउंसमेंट की बुक। हाँ हाँ, ये टॉपिक ऐसा दिख रहा है जो मेरे को लग रहा है कहीं किसी बच्चे ने नहीं पढ़ा, इसको डालो एमटीपी में, बच्चे को थोड़ा झटका तो दे। अब वो झटके वाला क्वेश्चन देखो क्या है, मरियल क्वेश्चन अभी तुम करोगे तो तुमको लगेगा हाँ सर यही तो हम प्रैक्टिकल ऑडिट में करते हैं। TPX and company CAs is a large audit firm, very good. It maintains the audit documentation electronically as well as in physical format. ठीक है सर, जो फिजिकल फाइल है उनको ये स्कैन नहीं करते, ना इनको ये इलेक्ट्रॉनिक फाइल्स में इनकॉर्पोरेट करते, ना इनकी क्रॉस रेफरेंसिंग करते हैं इन इलेक्ट्रॉनिक फाइल। सर आप बताओ ईवाई में क्या होता था, मैं आपको बता देता हूँ। जितने भी हमारे फिजिकल वर्क पेपर्स होते थे ना, जो भी हम फिजिकली बैलेंस कंफर्मेशन लेते हैं, ठीक है, जो हमारे पास बैलेंस कंफर्मेशन आती थी बैंक से, डेटर से, लीगल कंसल्टेंट्स वगैरह से, सबसे पहला काम जो हमारा मैनेजर हमको कहता था करने को, वो कहता था इनको स्कैन कर दो। स्कैन करके हम इनको अपना जो वर्क पेपर होता था ना, जो एक्सेल फाइल होती थी, उसके अंदर इंक्लूड करते थे और क्रॉस रेफरेंसिंग करते थे कि भाई ये जो बैलेंस आ रहा है एचडीएफसी बैंक का, इसकी कंफर्मेशन ये रही, ये जो बैलेंस आ रहा है एसबीआई का, इसकी कंफर्मेशन ये रही। ये सारी चीजें प्रैक्टिकली होती हैं, ठीक है सर। तो यहाँ पे इन्होंने बताया कि भाई ये लोग ये हरकतें कर ही नहीं रहे, ना तो ये उन चीजों को स्कैन कर रहे हैं, ना वो अपनी एक्सेल फाइल में डाल रहे हैं, ना कोई क्रॉस रेफरेंसिंग कर रहे हैं, which is very very bad, करना चाहिए था। Further there are many instances where the work papers don't contain the detail कि भाई ये इंफॉर्मेशन क्लाइंट से मिली है या एंगेजमेंट टीम ने बनाई है। सर ये बात भी जरूरी है, ये बात भी जरूरी है। मुझे बताओ क्या आपको जानना नहीं है? सपोज आपकी ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन को रिव्यू कर रहा है तो रिव्यूअर को ये तो समझ आना चाहिए ना कि ये क्लाइंट ने दिया था या तुमने बनाया है।
तो this is also important. So how do you think the above situation considering the quality control system of the audit firm? जैसी क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम दिख जाए ना, चुपचाप एस क्यू सी वन तो लिखाना, चुपचाप एस क्यू सी वन तो लिखाना। अब मैं आपको बताता हूं, मान लो आप ये क्वेश्चन नहीं कर रखा तो कैसे डील करते हैं सर? प्रैक्टिकली डील करते हैं। कहीं ना कहीं ये सब जो चीजें इन्होंने नहीं कर रखी थी हम लिखते करनी चाहिए, क्वेश्चन ही उठा लेंगे और बोलेंगे करनी चाहिए। दूसरी चीज हम ये बोलते हैं कि भाई ये भी बताना चाहिए कि कौन सी चीज क्लाइंट से ली है और कौन सी चीज एंगेजमेंट टीम ने बनाई है। तो जो एंगेजमेंट टीम ने किया it is not proper, the quality control system is not proper. तो भले ही अगर क्वेश्चन 4 से 5 नंबर का आए, कम से कम आपको 1 से 2 नंबर तो मिल जाएंगे। हाँ सर, बाकी 3 नंबर कैसे इकट्ठे करने अब मैं समझा देता हूं तुमको। ये कहता है एस क्यू सी वन का काम ही यही है, फर्म को बताए पॉलिसीज एंड प्रोसीजर क्या बनाने हैं। ठीक है sir, policies and procedure regarding the confidentiality, जो भी आपकी ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन है वो दूसरों से दूर रहे, प्लस कहीं ना कहीं सेफ रहनी चाहिए, सेफ कस्टडी में होनी चाहिए, सेफ रहेगी तो इंटीग्रिटी रहेगी, कोई उसमें छेड़खानी नहीं करेगा। प्लस इतना भी सेफ मत रख देना, इतना भी सेफ मत रख देना, जैसे तारक मेहता में होता था ना, वो दया को बोलता था इसको सेफ रख दो, तो वो सेफ रखती थी मिर्ची के डब्बे में और खुद ही भूल जाती थी कि कहाँ रखा, तो वो उसको कभी भी एक्सेस ही नहीं कर पा रहे। तो उसको एक्सेस करके रिट्रीव करना, वापस निकालना भी पॉसिबल होना चाहिए। तो 3-4 बातें ध्यान रखना सर, क्या जो भी डॉक्यूमेंटेशन होगी जब आप उसको बना रहे हो तो आपने उसको कॉन्फिडेंशियल रखना है। ठीक है सर, कॉन्फिडेंशियल रखने के लिए उसको उसकी क्या मेंटेन करनी है, इंटीग्रिटी मेंटेन करनी है। तो 3 बातें ध्यान रखना, confidentiality, safe custody, integrity. Say with me, confidentiality, safe custody, integrity. अब इतना भी सेफ कस्टडी में मत रख देना कि निकाल ही ना पाओ। तो साथ में 2 चीजें और क्या होनी चाहिए, एक्सेसिबिलिटी और रिट्रीविलिटी। ठीक है, फिर आप बताओ फैक्ट्स ऑफ द केस में कि ना तो इन्होंने स्कैनिंग करी, ना इन्होंने क्रॉस रेफरेंसिंग करी, ना इन्होंने कोई पॉलिसीज एंड प्रोसीजर बनाए to maintain the integrity of information. Lack of ensuring the same makes it difficult कि भाई जो इनकी ऑडिट फाइल थी, जो इनकी ऑडिट फाइल थी, क्या वो कंप्लीटली असेंबल हो गई होगी, प्रॉपरली बन गई होगी within 60 days as per the S Q C one. ये कहता है जब भी आपकी डॉक्यूमेंटेशन इन सब फॉर्म्स में होती है, paper form, electronic form, other medium, तो ये 3-4 चीजें होनी चाहिए। वही जो 3 चीजें ऊपर लिखी थी वही यहां पे लिखी है, इंटीग्रिटी, एक्सेसिबिलिटी, रिट्रीवेबिलिटी, ये सब होना चाहिए। ठीक है, ये कहता है इंटीग्रिटी, एक्सेसिबिलिटी, रिट्रीवेबिलिटी होनी चाहिए, but it can be compromised अगर ये डॉक्यूमेंटेशन के साथ किसी ने छेड़खानी कर दी, अगर ये डॉक्यूमेंटेशन को किसी ने डिलीट कर दिया या ऐड कर दिया, तो ये परमानेंटली डैमेज हो सकती है। ठीक है सर, अब सारे बच्चे मुझे एक बात बताओ, जब मेरी फिजिकल फाइल्स डैमेज हो सकती हैं, जब मेरी फिजिकल फाइल्स लॉस्ट हो सकती हैं, तो क्या इंपॉर्टेंट है सर? आप इनको स्कैन कर लो, आप इनको स्कैन करके कहीं ना कहीं सर्वर पे स्टोर कर लो। तो यही कह रहा है, one of the reasons for developing the controls of engagement documentation is protecting the integrity of information. ठीक है, ठीक है सर, तो इन्हीं रीजंस की वजह से इट इज रिक्वायर्ड कि आप इनको इलेक्ट्रॉनिकली स्कैन करो। अब सर इलेक्ट्रॉनिकली स्कैन करना है मतलब क्या करना है, सबसे पहले स्कैन कर लो। ठीक है, generate the scan copy of entire content. ठीक है सर, अब जब आपने स्कैन कर लिया तो ढेर सारी फाइल्स इकट्ठी हो गई हैं स्कैन होके पूरे फोल्डर में, तो कहीं ना कहीं आपको इसका इंडेक्सिंग करनी पड़ेगी। इंडेक्सिंग करके बताना पड़ेगा इस पेज पे ये फाइल मिलेगी, इस पेज पे ये फाइल मिलेगी। तो आपको ना अपनी इंगेजमेंट फाइल्स में क्या करनी पड़ेगी, इंडेक्सिंग करनी पड़ेगी। और सर एक बात बताओ, जो बैंक कंफर्मेशंस थी उसका काम तो चुन्नू ने किया था, जो लीगल कंफर्मेशन थी उसका काम तो मुन्नू ने किया था, तो चुन्नू और मुन्नू के साइन ऑफ होने चाहिए कि किसने क्या काम किया है, तो ये साइन ऑफ्स भी होने चाहिए। तो इंडेक्सिंग भी होगी, साइन ऑफ भी होगी, और जब आप इसको स्टोर कर रहे हो तो ऐसी जगह स्टोर करना कि आप इसको रिट्रीव कर सको, आप इसको वापस निकाल सको। So enable the scan copies to be retrieved and printed as necessary, जब जरूरत पड़े तो ये हो जाए। क्या यहां तक बात समझ आती है? हाँ सर। सर इतना बड़ा हम लिखेंगे कैसे? इधर देखो, सबसे पहले किसकी रेफरेंस देंगे? एस क्यू सी वन। इसमें पॉलिसीज एंड प्रोसीजर क्या होने चाहिए? चीजों को सेफ जगह स्टोर करने के लिए, फिर वहां से निकालने के लिए। बोलो मेरे साथ, चीजों को सेफ जगह स्टोर करने के लिए, फिर वहां से निकालने के लिए। स्टोर वाले पॉइंट बता दो जल्दी से सर। इंटीग्रिटी, सेफ कस्टडी और, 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 और कॉन्फिडेंशियलिटी, कोई और ना देखे। तो confidentiality, integrity and, uh, safe custody. आप ऐसा बोलो कौन सी जगह स्टोर करना है, सिंपल रखते हैं ना भाई, अपनी पे आ जाते हैं। कौन सी जगह स्टोर करना है, कौन सी का क्या मतलब है? कॉन्फिडेंशियलिटी, सेफ कस्टडी, इंटीग्रिटी। अब आ जाओ बच्चों वाले तरीके पे, ठीक है, जब याद नहीं होता तो बच्चे वाले तरीके पे आओ। कौन सी तीन जगह स्टोर करना है सर? आप पूछो कौन सी जगह स्टोर करना है, confidentiality, safe custody, integrity, but ऐसी जगह हो जहां से निकाल पाओ, ऐसी जगह हो जहां से निकाल पाओ। निकाल पाओ का क्या मतलब है? एक्सेसिबल भी हो और रिट्रीव भी कर सको, ठीक है सर। अब फिर बता दो फैक्ट्स ऑफ द केस, अब फिर बता दो फैक्ट्स ऑफ द केस और बताओ इलेक्ट्रॉनिकली स्टोर क्यों करना है सर? इलेक्ट्रॉनिकली इसलिए स्टोर करना है क्योंकि जो फिजिकल फाइल्स हैं वो उसमें चेंजेस हो सकते हैं, उसमें कुछ नई चीजें ऐड हो सकती है, उसमें से चीजें डिलीट हो सकती हैं। तो इट इज इंपॉर्टेंट कि आप इलेक्ट्रॉनिक डॉक्यूमेंटेशन मेंटेन करो। अब वो कैसे मेंटेन करनी, बड़े सिंपल है, फिजिकल फाइल को स्कैन करा, उसके बाद जब इतनी सारी फाइल इकट्ठी हो गई तो उसमें इंडेक्सिंग और साइन ऑफ होना चाहिए, एंड लास्ट में वो रिट्रीवेबल होनी चाहिए। ऐसा होना चाहिए आप उसको डाउनलोड करके उसका प्रिंट ले पाओ। तो just go in a proper flow, three step manner. And last para जो है वो क्वेश्चन से मिलता जुलता है। क्वेश्चन में दो पॉइंट्स थे सर। पहला क्या था, इलेक्ट्रॉनिकली आप चीजों को मेंटेन नहीं कर रहे। दूसरा था आप डिफरेंशिएट नहीं कर रहे, कौन सी चीज ऑडिटर की है और कौन सी चीज क्लाइंट ने प्रोवाइड करी है। तो यही ये पॉइंट कहता है लास्ट में कि it is important to identify the source of document. क्या सोर्स है डॉक्यूमेंट का, क्लाइंट सोर्स है या ऑडिटर सोर्स है? सर सोर्स से क्या फर्क पड़ता है? सोर्स से फर्क पड़ता है रिलायबिलिटी पे। सर यही बात तो हमने ऐसे 500 में सीखी थी, यही बात तो हमने ऐसे 500 में सीखी थी कि जो ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन है क्या ये इंटरनली जनरेटेड है या it is obtained from external sources outside the entity. हाँ सर ये यहां पे कैसे जुड़ गए मुझे भी नहीं पता, बट मैं तुमको थोड़ा ऐसे लिंक करके दे रहा हूं कि identify the source of document ताकि आप इसकी रिलायबिलिटी को चेक कर सको। बस ये एडिशनल बात आपने इसमें लिख के चलनी है, ठीक है। मेरा ऐसा मानना है ऐसे तड़कते भड़कते क्वेश्चन जब वो एग्जाम में आते हैं तो बिल्कुल ना ऐसे घबराने की जरूरत नहीं है, बिकॉज क्या होता है ना, सम-, समझना मेरी बात, क्या ये आपके लिए नया है? आंसर इज नो, सबके लिए ही नया है। तो जितनी बैंड आपकी बज रही है ना अंदर से कि अरे अरे कैसा नया क्वेश्चन आ गया, ऐसी सबकी बज रही है। ऐसे केस में अगर आ-, या तो आपने क्वेश्चन को पहले कर रखा है जैसे अभी हमने कर लिया तो, तो खुश हो जाना, वाओ मैं करके आया। अगर आपने नहीं कर रखा तो भी ऐसे रिलैक्स फील करना, मैं पैनिक तो नहीं कर रहा, मैं पैनिक तो नहीं कर रहा। एमसीक्यूज और बाकी डिस्क्रिप्टिव में नंबर बटोर लेंगे, ऐसे क्वेश्चंस को लास्ट में टैकल करेंगे। क्लियर है? क्लियर है सर। अब आ जाता है हम सबका फेवरेट टॉपिक प्रोफेशनल एथिक्स। सारे बच्चे पानी के दो घूंट लगाओ and let's begin with it. हाँ जी मित्रों, सबसे पहले आता है क्वेश्चन सीए ज्ञान। सीए Gyan is a chartered accountant in practice, ठीक है। He is also engineer by qualification. Sir हमारा सीए नहीं हो रहा, ये इंजीनियरिंग भी करके बैठा है, very good. He wants to pursue a registered valuer course. क्या एक चार्टर्ड अकाउंटेंट रजिस्टर्ड वैल्यूअर बन सकता है? हाँ सर बन सकता है। And he wants to work as a registered valuer for plant and machinery under the Companies Act 2013। यहां है गेम, यहां है गेम, यहां icai खेलने की कोशिश कर रहे हैं। एंड मैं बता दूं, दिस इज एन इंडिकेशन कि आपने स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग और प्रोफेशनल एथिक्स को पूरी शिद्दत से करना है। एक एक लाइन जो नोट्स में दे रखी है ना, उसको आपने अच्छे से गो थ्रू करके चलना है, रट्टा नहीं लगाना, बट एटलीस्ट समझ के चलना है ताकि इस तरह के क्वेश्चंस को आप अच्छे से डील कर सको। ये कहता है comment with reference to the provisions of Chartered Accountant Act 1949। अब मैं आपको एक बात बोलूं, हाँ सर, इस क्वेश्चन में ना दो बातें छुपी हैं। एक बात जो अपेरेंटली दिख रही है, दूसरी बात जो आपको समझनी पड़ेगी। एकदम बता रहा हूं, जैसे एज अ स्टूडेंट फील करेगा ना वैसे ही बता रहा हूं। पहली बात जो अपेरेंटली दिख रही है कि क्या एक सीए रजिस्टर्ड वैल्यूअर बन सकता है, प्लस अगर बन सकता है तो क्या वो प्लांट एंड मशीनरी को वैल्यू कर सकता है कि नहीं। पहली बात तो ये हो गई। दूसरी बात जो icai ने बातों बातों में कह दी कि क्या as a chartered accountant in practice मैं कोई नया कोर्स कर सकता हूं, क्या मैं कोई नई एग्जामिनेशन में बैठ सकता हूं, अगर हाँ ना जो भी है इसके बारे में भी क्या कोई क्लॉज है जहां पे मुझे डिस्कस करना होता है। तो ये जो कोर्स और एग्जामिनेशन वाली बात है ये जनरली एक स्टूडेंट निग्लेक्ट कर सकता है, और ऊपर भी जो बात लिखी है वो रजिस्टर्ड वैल्यूअर देख के खुश हो सकता है और बोल सकता है not guilty allowed, but game कहां है सर? गेम है प्लांट एंड मशीनरी में। क्या मैं प्लांट एंड मशीनरी की वैल्यूएशन कर सकता हूं या नहीं? तो सारे बच्चे एक बार आओ अपने प्रोफेशनल एथिक्स के नोट्स पे, एंड इन नोट्स में एक सेक्शन है 2 सबसेक्शन 2 क्लॉज 4 जो बात करता है management consultancy and other services की। ठीक है सर, अगर आप इसमें देखो जो मैंने रेड में मार्क कर रखा है रजिस्टर्ड वैल्यूअर, सर ये रजिस्टर्ड वैल्यूअर आप बन सकते हो अंडर कंपनीज एक्ट 2013, बट आप वैल्यूएशन किसकी कर सकते हो? क्या आप मेरे को देख के बताओगे यहाँ पे? Valuation of the shares, valuation of the business and advice regarding amalgamation, merger and acquisition. क्या यहां पे प्लांट एंड मशीनरी लिखा है क्या?
क्या यहाँ पे प्लांट एंड मशीनरी लिखा है? The answer is no. तो ध्यान रखना मेरे दोस्त, जब भी बात होगी वैल्यूएशन की तो वैल्यूएशन किसकी? सर फिक्स्ड एसेट्स की नहीं, फाइनेंशियल एसेट्स की। Financial assets like shares, business और बाकी जो भी एडवाइजरी है, अमेलगमेशन, मर्जर, एक्विजिशन, ये सब आप दे सकते हो, इनके लिए रजिस्टर्ड वैल्यूअर बन सकते हो, प्लांट मशीनरी के लिए नहीं। ठीक है सर, मजा आ गया। अब दूसरी चीज आती है कोर्स और एग्जामिनेशन की, तो ये भी एक बार देख लेते हैं। सर ये कहाँ कवर्ड होगा? ये आपके जनरल परमिशन में आता है। जो आपके जनरल परमिशन और स्पेसिफिक अप्रूवल दे रखे होते हैं ना क्लॉज 11 में, एक बार चार्टर्ड अकाउंटेंट बन गए तो क्या एक और ऑक्यूपेशन ऑफ बिजनेस कर सकते हैं क्या? तो ये वहाँ पे हम इसको कवर करके चलते हैं। फटाफट एक बार आओ देखो क्या कहता है। ये देखो परमिशंस ग्रांटेड जनरली, ये कहता है कि भाई साहब कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं कहां गया एग्जामिनेशन वाला, ये रहा, attending the classes and appearing for any examination. तो आप कोई सी भी एग्जामिनेशन करो, भले ही वैल्यूएशन वाली एग्जामिनेशन करो, कोई दिक्कत नहीं है, ये आप कर सकते हो, ये आप कहीं ना कहीं कर सकते हो। तो अब आप आंसर रीड करो, अब आपको चीजें एकदम बढ़िया तरीके से समझ आएँगी। सबसे पहले आएगा sir section 2 subsection 2 four, uh, sub section 2 subsection 2 clause 4 कि काउंसिल ने परमिट कर दिया entire range of management consultancy and other services. तो ये सेक्शन आपने कोट करके चलना है। ठीक है सर। जब आप यहाँ पे बोलोगे तो आप यही लाइन लिखोगे जो नोट्स में लिखी थी कि valuation of shares, business, amalgamation, merger and acquisition आप कर सकते हो as a registered valuer, but यहाँ पे आप प्लांट एंड मशीनरी को वैल्यू नहीं कर सकते, only and only the securities and financial assets. So this does not form part of MCS permitted by the council. काफी डीप गए हैं, ध्यान रखना। ठीक है सर। अगली चीज ये कहता है कि रेगुलेशन 190A, ये जो रेगुलेशन है 190A, ठीक है सर, इस रेगुलेशन के हिसाब से, इस रेगुलेशन के हिसाब से आप क्लासेस अटेंड करो, एग्जामिनेशन में अपीयर करो, कोई दिक्कत नहीं, कोई परमिशन लेने की जरूरत नहीं, इट इज जनरली परमिटेड। तो दो चीजें थी क्वेश्चन में सर, क्या, क्या मैं वैल्यूएशन कर सकता हूँ प्लांट एंड मशीनरी की? आंसर इज नो। बट क्या मैं एग्जामिनेशन अटेंड कर सकता हूँ? आंसर इज यस। तो very very good question. Professional ethics में जनरली ऐसा देखा गया कि icai जब भी क्वेश्चन देता है इस तरह के तड़कते भड़कते, जनरली दीज आर रिपीटेड, और रिसेंट आरटीपीज एंड एमटीपीज से रिपीट होने के चांसेस बहुत रहते हैं। तो जो भी मैंने आपको रिसेंट आरटीपीज और एमटीपीज की फाइल दी है उसको आपने अच्छे से करके चलना है। सर वो कहाँ मिलेगी? वो हमको टे-, आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। जो मैंने क्वेश्चन बैंक का अडेंडम दिया है ना, उसको एकदम बढ़िया तरीके से करके जाना है with the question bank that you got. अब आ जाओ सर क्वेश्चन 2, ये भी बहुत बढ़िया इंटरप्रिटेशन बेस्ड क्वेश्चन है। देखो क्या कहता है। जेम, कैडबरी जेम्स नहीं है, जेम का मतलब कुछ है, गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस, ठीक है। It is a public procurement portal which provide opportunities to the startups, entrepreneurs to showcase their innovative products and services to the government buyers. जो गवर्नमेंट के लोग खरीदते हैं वो सर उनके लिए आपको कहाँ रजिस्टर होना चाहिए? उनके लिए आपको रजिस्टर होना चाहिए जेम पोर्टल पे। तो क्या मैं बोल दूँ, GeM portal is just like quotations वाली मार्केट प्लेस, जहाँ पे गवर्नमेंट को चीजें खरीदनी है एंड गवर्नमेंट के लिए आप यहाँ पे रजिस्टर हो सकते हो। ठीक है सर।
अब सर एक बात बताओ, ये कहता है the government e market place special purpose vehicle is a hundred percent government owned and section eight profitable company जो इनकॉर्पोरेट हुई है कंपनीज एक्ट 2013 में, एंड वो मेंटेन करती है जेम प्लेटफॉर्म को। क्या मैं एज अ फर्म, क्योंकि भाई यहाँ पे लिखा है प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज, क्या as a firm of CAs मुझे अगर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को सर्विस देनी है तो मैं यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करा लूँ? आप मुझे बताओ, आप मुझे बताओ, क्या आपको जेम पोर्टल के बारे में पता है? Answer is yes. You know कि गवर्नमेंट एक ऐसा डिपार्टमेंट मेंटेन करके चल रही है, एक ऐसा पोर्टल मेंटेन करके चल रही है जहाँ सर्विस प्रोवाइडर्स रजिस्टर करा सकते हैं। तो अगर एज अ सीए मुझे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स को सर्विस देनी है तो क्या मैं भी अपने आप को रजिस्टर करा सकता हूँ? आंसर इज यस, करवा लो। जब आपको इस पोर्टल के बारे में पता है तो फिर आप रजिस्टर करा सकते हो। ये बात हमने कहाँ सीखी थी sir? Clause six, clause six roving inquiry. Sir roving inquiry में क्या था, जब भी आपको पता हो कि गवर्नमेंट एक ऐसा डेटाबेस मेंटेन कर रही है, गवर्नमेंट एक ऐसा पोर्टल मेंटेन कर रही है, तो आप उनको, आप उनको बोल सकते हो आपका नाम इंक्लूड करने के लिए। अगर आप चाहो तो एक बार आ जाओ क्लॉज सिक्स में, मैं आपको ये रेलिवेंट प्रोविजन भी गो थ्रू करा देता हूँ। Come on come on come on, आ गए सर। ये देखो क्या कहता है, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट, यो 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 यो, ये रहा sir. Government department and many institution maintain a panel for CS for allotment of professional work. जहाँ आपको इस एग्जिस्टेंस के बारे में पता है, जहाँ आपको इस एग्जिस्टेंस के बारे में पता है, you are free to write to the concerned organisation, but आप बार-बार उनको परेशान नहीं कर सकते और उनसे कॉल करके नहीं पूछ सकते आपका ऐसे कोई डिपार्टमेंट है क्या। तो आप यहाँ पे अपना नाम रजिस्टर करा सकते हो। बस इतनी सी बात अगर आप लिखोगे तो एग्जामिनर खुश हो जाएगा। तो ये कहता है sir, as per the council guidelines of, uh, for advertisement, it is not permissible to get yourself registered on a service provider aggregator like Urban Clap. ये कहता है आप अर्बन क्लैप वगैरह पे रजिस्टर्ड नहीं हो सकते क्योंकि वहाँ पे क्या है ना, डिफरेंट वेराइटीज ऑफ ऑक्यूपेशंस है, प्लम्बर्स भी हैं, इलेक्ट्रिशियंस भी हैं, ब्यूटिशियंस भी हैं। अब ये ब्यूटिशियन के साथ सीएसआई साउंड नहीं करता, तो कहता है ये तो अलाउड नहीं है, ठीक है सर। बट क्लॉज सिक्स ने कहा है कि जब भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट ऐसे पैनल बनाएँगे और आपको पैनल के बारे में पता है तो आप इनको लिख सकते हो अपना नाम इंक्लूड करने के लिए, बट रोविंग इंक्वायरी मत करना। अगर वो इंक्वायरी करते हो तो आप अपनी फीस भी कोट कर सकते हो, फिर आप फैक्ट्स ऑफ द केस लिखना और बोलना there is no violation and बस आपने कंप्लाई करना है विद द टेंडर गाइडलाइन। अगर कल को कोई टेंडर है तो टेंडर गाइडलाइन से कंप्लाई करना। मेरा आप सबसे सवाल मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है सर। अगर ये जो टेंडर है this is exclusive for the chartered accountant, ये कहीं ना कहीं सीएस की सर्विस के लिए एक्सक्लूसिव है, जैसे कि ऑडिट। तो मुझे बताओ इसमें कौन सी फीस कोट करनी होती है, मिनिमम या maximum? This I want all of you to write in the comments, ठीक है, ठीक है सर। तो ये आंसर आप वैसे भी लिख देते, कोई दिक्कत नहीं थी। जो एडिशनल चीज मुझे लगी icai ने इस आंसर में डाली है वो ये है, सर्विस प्रोवाइडर एग्रीगेटर वाली, जो हम एडवर्टाइजमेंट गाइडलाइंस में पढ़ते हैं, ठीक है सर। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर थ्री, फटाफट पानी के दो घूंट लगाओ और रेडी हो जाओ क्वेश्चन थ्री के लिए।
CAZ is in a practice and desirous of filing a multi-purpose empanelment form for inclusion of his name in the panel for allotment of statutory audit of the bank branches hosted by the Professional Development Committee of ICAI. तो icai एक ऐसा पैनल बना रहा है किसके लिए, ताकि बैंक ऑडिट लोगों को दिए जा सके। Form inquires the applicants to upload a XML file of their personal income tax return. ये कहता है कि आपको बैंक ऑडिट चाहिए as a CA in practice, तो आपको अपनी पर्सनल इनकम टैक्स रिटर्न देनी पड़ेगी, ठीक है। During the relevant year CAZ ने बताया कि भाई उसने फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में ट्रेडिंग करी है इक्विटी वाले। क्या as a CA in practice आप इक्विटी ऑप्शंस और, अ, फ्यूचर्स में ट्रेड कर सकते हो? मैंने कभी मना किया ही नहीं, मैंने कभी मना किया ही नहीं, तो सर हाँ ऑब्वियसली बातें कर सकते हैं। सर आपने बट कमोडिटी डेरिवेटिव्स के लिए कहा था नहीं कर सकते, आपने कहीं ना कहीं कमोडिटी डेरिवेटिव्स के लिए कहा था नहीं कर सकते। मैंने कहा था क्या, अभी भी कहता हूं, मैं आपको अभी भी कहता हूं कमोडिटी डेरिवेटिव्स आप ट्रेड नहीं कर सकते। ये बात आपकी लिखी है क्लॉज 11 के एंड में, ठीक है। एक बार अगर आप क्लॉज 11 के एंड में आओगे तो वहां पे मैंने आई थिंक नोट लिखवाया था, trading in commodity derivatives treated as a business, इसके अलावा आप जो भी करो हमको कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है सर। ये कह रहा है फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस इक्विटी में ट्रेड किया, मैंने कहा चलेगा। अगली चीज कहता है कि analyse the above situation with reference to the provisions of CA act 1949। मुझे बताओ कोई दिक्कत है क्या? आंसर इज नो। बहुत सारे सीए इन प्रैक्टिस है, रोज फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते हैं, इ-, किसी कंपनी का शेयर बेच के कभी कहीं खरीदते हैं, तो कोई दिक्कत ही नहीं है। क्या कोई फर्क पड़ता अगर ये जो इनकम है ये करेंसी डेरिवेटिव से है? अब मुझे बताओ नोट्स में क्या लिखा है, कमोडिटी डेरिवेटिव या curren-, currency derivative? Sir commodity derivative, तो करेंसी डेरिवेटिव भी चल जाएगा, करेंसी डेरिवेटिव भी चल जाएगा। मैं बोल रहा हूं icai गुमराह करने की कोशिश करेगा, क्या तुम पिघलोगे? बोलो नहीं, ठीक है सर। बट अगर ये कमोडिटी डेरिवेटिव होता तो बोल देते अलाउड ही नहीं है। अगर कमोडिटी डेरिवेटिव होता तो बोलते अलाउड ही नहीं है। तो सबसे पहले आंसर कैसे स्टार्ट करना है, क्लॉज कोट करके। Clause 11 part 1 of the first schedule कहता है a CA in practice shall be deemed to be guilty of professional misconduct if he engages in any occupation of business other than the practice of chartered accountancy. But वो कंपनी का डायरेक्टर, अ, बन सकता है अदर देन एमडी और डब्ल्यूटीडी, प्रोवाइडेड ना तो उसकी फर्म ना उसका पार्टनर उस कंपनी का ऑडिटर है, ठीक है सर। उसके बाद एथिकल स्टैंडर्ड बोर्ड ने कहा कि भाई इट इज परमिसिबल कि आप कुछ डेरिवेटिव ट्रांजैक्शंस करो in the personal capacity not in professional capacity, ठीक है sir. Such engagements are not violative of clause 11 part 1 of first schedule. Further members are allowed to transact in equity and currency derivative, कहते हैं कोई दिक्कत नहीं है, आप ये कर लो। There is no requirement to take the permission of council, there is no difference कि भले ही उसने करेंसी डेरिवेटिव भी किया होता, कहता है हमको कोई दिक्कत नहीं है करेंसी डेरिवेटिव भी करो, बट क्योंकि ये कमोडिटी डेरिवेटिव वाला काम इसने खराब किया, कमोडिटी डेरिवेटिव में वो बंदा गिल्टी हो जाएगा, कमोडिटी डेरिवेटिव में गिल्टी हो जाएगा। इतनी सी बात बस आपने समझ के चलनी है। अब सर आ जाओ सारे के सारे बच्चे स्पेशलाइज्ड एरियाज, फटाफट पानी के दो घूंट लगाओ, स्पेशलाइज्ड एरियाज पे आ जाओ। बस अब ये एमटीपी अपनी आखिरी सांसें ले रहा है, कुछ ज्यादा नहीं बचा।
ये सारी चीजें कहने को नए क्वेश्चन है, but these are direct question from the notes, very very easy. देखो क्या कहता है, when the auditors report on the audited financial statement contains a qualified opinion, यानी बड़े वाले फाइनेंशियल स्टेटमेंट में क्वालिफाइड ओपिनियन है, पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट में क्वालिफाइड ओपिनियन है, ठीक है सर। क्या क्वालिफाइड ओपिनियन का इंपैक्ट मटेरियल होता है? हाँ सर। बट क्या इसका इंपैक्ट परवेसिव होता है? मैंने कहा नहीं, इसका मतलब पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट खराब नहीं है, एक आध जगह कुछ खराबी होगी। तो ये कहता है इसकी जो समरी है ना वो तो एकदम चकाचक है, जो इसकी समरी है वो तो एकदम चकाचक है। तो मुझे एक बात बताओ, क्या हम समरी पे अनमॉडिफाइड ओपिनियन दे सकते हैं? Answer is yes. ये कहता है आप समरी पे अनमॉडिफाइड ओपिनियन दे सकते हो, बट आपको बाकी मैटर्स क्या बताने पड़ेंगे? सर यही बताना पड़ेगा कि ऊपर वाले जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है उसमें क्वालिफाइड ओपिनियन है। ओ, state that the auditors report on audited financial statement contains a qualified opinion. अब वो जो क्वालिफाइड ओपिनियन है उसके रीजनिंग बताओ, what was the basis for that qualified opinion, and वो क्वालिफाइड ओपिनियन जो भी उसके बारे में बताओगे, एंड उसका क्या इफेक्ट है, उसका क्या इफेक्ट है समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे, अगर है तो बताओ, नहीं है तो नहीं बताओ, इफ एनी, ऑप्शनल है, ठीक है सर। बट सर अगर हमको लगता है समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट तमीज से नहीं बने, अगर समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट तमीज से नहीं बने तो आँखें बंद करके चुपचाप लिख देना एडवर्स ओपिनियन। ना तो आपका क्वालिफाइड ना आपका डिस्क्लेमर, वो सब गए भाड़ में। यहाँ सीधा सीधा ये बोलता है जबरी समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट तमीज से नहीं बने, आप क्या दोगे सर? हम देंगे एडवर्स ओपिनियन। बड़ा ईजी था। अब आ जाओ रिव्यू एंगेजमेंट पे, यहाँ आपको कुछ बढ़िया सीखने को मिलेगा, मजा आ जाएगा। देखो क्या कहता है, ये कहता है in a review engagement performed under SRE 2400 auditor mainly relies on certain procedure. बताओ कौन कौन से मेन प्रोसीजर होते हैं? इंक्वायरी और एनालिटिकल प्रोसीजर, ठीक है sir. Discuss the importance of this procedure. तो ये जो इंपॉर्टेंस है ये तो डायरेक्ट क्वेश्चन है, हमने क्लास में बहुत अच्छे डिटेल में कवर कर रखा है, ठीक है सर। अब जो इसमें मसालेदार बात आती है ना, वो देखो क्या कहता है, practitioner report contains outcome of review engagement in the form of conclusion. हम जो वो रिपोर्टिंग वाला लास्ट टॉपिक करते हैं ना, हाँ, उसमें कहते हैं कंक्लूजन आते हैं जिसमें आप डिस्क्रिप्शन देते हो रिव्यू ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट की और उसके लिमिटेशंस की। तो which statements are included in the practitioner report, इस चीज को लेके क्या सीखा इस क्वेश्चन से बताओ मुझे, क्या सीखा है इस क्वेश्चन से बताओ मुझे। सर रिपोर्टिंग वाले पार्ट को निग्लेक्ट नहीं कर सकते हम, कहीं ना कहीं रिपोर्टिंग वाले पार्ट को निग्लेक्ट नहीं कर सकते, और वो पूरे का भी रट्टा नहीं लगाना है। जहाँ रिपोर्टिंग में आपको दिख रहा है ना 3 से 4 पॉइंट्स वाली कोई हेडिंग है, उसको आपने अच्छे से करके ही करके चलना है। और ये ऐसी हेडिंग्स गिन के 4 से 5 से ज्यादा नहीं होंगे। टोटल अगर मैं सारे स्टैंडर्ड्स को मिला दूँ, जितने भी नए वाले स्टैंडर्ड्स आए हैं, 4-5 से ज्यादा आपको ऐसे टॉपिक्स नहीं मिलेंगे। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, इनको प्लीज अच्छे से कवर करके चलना। लकीली, लकीली हमने रिपोर्टिंग वाले पार्ट में जब आप अपने नोट्स देखोगे सर, यहाँ पे ना कोई भी काम चोरी नहीं कर रखी। जब आप यहाँ पे गो थ्रू करते हो रिपोर्टिंग वाला पार्ट, कहा गया एसआरई 2400, ये रहा सर जो आपका रिपोर्टिंग वाला पार्ट है ना, ये अगर आप देखोगे ना कई कई जगह क्या कर रखा है ना, एकदम शॉर्ट शॉर्ट में, वैसे मतलब ऐसे 5 लाइन में पूरी रिपोर्टिंग खत्म कर रखी है। ऐसे थोड़ी होता है भाई। अगर आप यहाँ पे देखो रिपोर्टिंग में, मैंने इस बात को भी आपको ना एकदम हाईलाइट करके दे रखा था कि सर ये जो लिमिटेशंस हैं, ये जो रिव्यू और इसकी लिमिटेशंस है, इसमें ये बातें आएँगी। तो प्लीज मैंने क्या बोला, जहाँ 3 से 4 पॉइंट्स मिले इनको आप इग्नोर नहीं कर सकते। अब सर इसमें हमको क्या बताना है, मैंने कहा कुछ नहीं, आपको बस इतना बताना है कि ये जो है ये एक लिमिटेड अश्योरेंस एंगेजमेंट है, ठीक है सर। क्योंकि लिमिटेड अश्योरेंस एंगेजमेंट थी, हमने ज्यादा मेहनत ही नहीं करी, हमने भी लिमिटेड प्रोसीजर करे, हमने भी कहीं ना कहीं लिमिटेड प्रोसीजर करे जिसमें इंक्वायरी थी, एनालिटिकल प्रोसीजर थी और उससे जो एविडेंस मिला उसको इवेलुएट किया। अब क्योंकि हमने लिमिटेड प्रोसीजर करे हैं, इसको ऑडिट मत समझ लेना। क्योंकि हमने लिमिटेड प्रोसीजर करे हैं, इसको ऑडिट मत समझ लेना। Procedures performed are less than audit, so don't consider it as a audit opinion. हम अपना ऑडिट ओपिनियन एक्सप्रेस नहीं कर रहे। तो these are the limitations that you need to write. तो ऐसे कुछ हाईफाई नहीं है, बट अगर पढ़ा होगा तो कंफर्टेबली एग्जाम में लिख पाओगे। So just write it is a limited assurance engagement, ठीक है सर। लिमिटेड अश्योरेंस का क्या मतलब है? लिमिटेड प्रोसीजर्स करे, इंक्वायरी, एनालिटिकल प्रोसीजर, उससे जो एविडेंस मिला उसको इवेल्युएट करके ओपिनियन दिया। क्या वो ओपिनियन ऑडिट ओपिनियन है? नहीं, वो ओपिनियन ऑडिट ओपिनियन नहीं है। बस इतनी सी बात आपने बता के चलनी है। अब सर जो अगला क्वेश्चन आता है उसमें मैं आपको बताता हूँ icai ने क्या पॉइंट ऑफ व्यू दिया है, एंड इसमें आपको इमर्जिंग एरियाज को लेके भी काफी कंफर्ट आ जाएगा। देखो क्या कहता है, CTO Limited is engaged in a fintech business. It is a member of some industry chambers and trade association. मुझे बताओ सबसे बढ़िया एसोसिएशन आज की डेट में किसकी चल रही है? सर धोनी और सीएसके की। धोनी और सीएसके की। और धोनी का टी शर्ट नंबर क्या है? 7, थाला फॉर अ रीजन। तो क्या आपको प्रिंसिपल समझ आया? हाँ सर, प्रिंसिपल 7। जिन बच्चों ने अभी तक इमर्जिंग एरियाज का रिवीजन नहीं देखा, please go and watch the emerging areas का रिवीजन। सारे प्रिंसिपल्स आपके टिप्स पे आ जाएँगे, मजा आ जाएगा, ठीक है सर। तो ये कहता है it has come under the mandatory preview of business responsibility and sustainable reporting, जो हम बीआरएसआर की रिपोर्टिंग करती है उसका पार्ट बनता है। Company had submitted the inputs. ये कहता है कंपनी ने इसकी मेंबरशिप तो ली ही है जो कि जरूरी थी, बट कंपनी ने साथ ही साथ इनपुट्स भी दिए हैं कि कैसे डेटा पर्सनल प्रोटेक्शन बिल का ख्याल रखा जा सकता है, मशीन, अ, मिनिस्ट्री को दिया। It has also submitted to one of the industry chambers some key inputs कि कैसे हम डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर नेटवर्क्स का फायदा उठा सकते हैं, फिनटेक्स का मदद ले सकते हैं, ठीक है। कंसिडरिंग द अबव, आप मुझे बताओ कौन से प्रिंसिपल में डिस्क्लोज होगा, तो आपने बस यहाँ प्रिंसिपल 7 की बात लिखनी है, ठीक है सर। अब ये कहता है इसमें से कौन सी चीज है जो मैंडेटरीली बतानी है, तो आप मुझे बताओ लॉजिकली, आप मुझे बताओ लॉजिकली कौन सी चीज मैंडेटरी होगी, ठीक है। icai से मैंने ना बात की, मैंने icai को कहा, मैंने कहा स्टडी मटेरियल में तो तुमने बताया ही नहीं कि कौन सी चीज मैंडेटरी है, कौन सी चीज ऑप्शनल है। तो वो कहते सर आप ना बच्चों को बोल देना इमर्जिंग एरियाज को ना जितना आपको लॉजिकली बताया है स्टडी मटेरियल में उतना करके चलना है। तो हम भी एग्जाम में ज्यादा हाई फाई सवाल नहीं पूछेंगे। मैंने कहा एमटीपी में तो तुमने पूछा, एमटीपी में तो पूछ रहे हो, कहते कोई बात नहीं, आप एग्जाम में एक्सपेक्ट करो कि हम ठीक ठाक सवाल पूछेंगे। मैंने कहा हमको कोई भरोसा नहीं है, कोई भरोसा नहीं है, तो मैं आपको बता देता हूँ कैसे करना है। आप कॉमन सेंस के हिसाब से बताओ मुझे, सिंपल सी बात है। क्या मेंबर होना कंपलसरी है? आंसर इज यस, क्योंकि ये बात तो वहां लिखी है प्रिंसिपल में। बट जब हम प्रिंसिपल 7 पढ़ते तो क्या वहां पे ये सब बातें लिख रखी थी कि आपको इनपुट्स भी देने हैं, आपको कहीं ना कहीं बातें भी बताने की कैसे चीजों का भला किया जा सकता है? नहीं, मेंबर होना जरूरी है, इनपुट देना ऑप्शनल है। फील से बोलो, मेंबर होना जरूरी है, इनपुट देना ऑप्शनल है। तो यहां ना थोड़ी सी कॉमन सेंस लगा के चलना कि एक चीज मैंडेटरी, एक चीज ऑप्शनल। तो बताओ दोनों में से क्या ऑप्शनल हो सकता है? सर इनपुट ऑप्शनल हो सकता है, मेंबर होना तो जरूरी रहेगा ही। तो यही बात आपने यहाँ पे लिखनी है। सर क्या हर प्रिंसिपल में दो इंडिकेटर होते हैं, हमने पढ़ा था क्लास में, एसेंशियल इंडिकेटर और लीडरशिप इंडिकेटर। जो एसेंशियल है उसका मैंडेटरी डिस्क्लोजर, जो लीडरशिप इंडिकेटर है ऑप्शनल डिस्क्लोजर। तो ये कहते हैं मेंबरशिप जो है ये तो एसेंशियल इंडिकेटर, तो इसका मैंडेटरी डिस्क्लोजर देना पड़ेगा। बट जो आपने ऊपर क्वेश्चन में तामझाम बताया ना, ये इनपुट दिया वो इनपुट दिया, वो लीडरशिप पोजीशन में आएगा and it is a optional disclosure. ठीक है, ठीक है सर। अब आ जाओ भाई पीएसयू ऑडिट। ये एक और जगह जहां मैंने शिकायत करी आईसीएआई को। फटाफट पानी के दो घूंट लगाओ और रेडी हो जाओ मेरे साथ। तुमको क्या लगता है, मुझे सच्ची सच्ची बताना, जब एमटीपी में मैंने ऐसे सवाल देखे ना, पहली चीज पता है मैंने क्या सोची, बच्चा कैसे करेगा। मेरे दिमाग में सबसे पहली चीज यही, बच्चा कैसे करेगा। और दूसरी चीज जब आई ना, वो ये थी कि आईसीएआई ने पूछे कैसे सब सवाल। तो मैंने आज बात करी बहुत ज्यादा इनसे, बहुत प्रेम पूर्वक बात हुई है आज हमारी, एंड उन्होंने बोला कि कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे घबराने की बात नहीं है, जो आएगा सीधा सीधा मटेरियल से ही आएगा, nothing to worry about it. ठीक है सर। अब आ जाओ डीबीटी। सर ये डीबीटी क्या है? प्रधानमंत्री मोदी जी ने याद है एक योजना चलाई थी, जेडी योजना। सर ये जेडी योजना क्या थी? जनधन योजना। हाँ, तो जनधन योजना क्या है सर? ये एक पब्लिक प्रोग्राम है, ये कहीं ना कहीं एक पब्लिक प्रोग्राम है जहां पे मोदी जी ने ढेर सारे पैसे इकट्ठे करे, ठीक है सर, और बोला जो भी फार्मर्स हैं, जो भी गरीब लोग हैं, सबके अकाउंट में डायरेक्टली पैसा जाएगा। इसको बोलते हैं डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर। तो ये कहता है direct benefit transfer is a major reform by the government of India to ensure better and timely delivery of the benefits to the people. ये एक बहुत बड़ा शिफ्ट है जिसमें आप 15 डिलीवरी बेनिफिट्स आप दे रहे हो लोगों को, वेजेस टाइम पे दे रहे हो, फ्यूल सब्सिडी, ये सब्सिडी, वो subsidy, directly to the bank account. जैसे अमिताभ बच्चन बोलते हैं ना, डायरेक्टली गया आपके बैंक अकाउंट में, तो ऐसे मोदी जी बोलते हैं डायरेक्टली गया आपके बैंक अकाउंट में, बिना किसी लीकेज के, बिना किसी दिक्कत के। जो हमारा सीएनएजी का ऑफिस है ये इसका परफॉर्मेंस ऑडिट कराता है।
And you tell us what could be the objective of the performance audit. तो सर इसका आंसर आपको डायरेक्टली स्टडी मटेरियल में नहीं मिलेगा, बट अगर आप लॉजिकली सोचोगे ना तो आपको लगेगा हाँ बातें सही हैं। सर क्या क्या आप मुझे बताओ, जिस जिसको बेनिफिट देना है, क्या ये सब्सिडी सबको मिलेगी? नहीं सर, सिर्फ जो एलिजिबल लोग हैं उनको मिलनी चाहिए। तो सबसे पहला पॉइंट यही है, आप इसकी प्रॉपर प्लानिंग करो कि भाई मुझे सब लोगों को देनी है। प्लानिंग में आपके पास बेनिफिशियरीज का डेटा होना चाहिए कि किस किस को पैसा भेजना है, सबको मत भेज देना पूरे इंडिया को, जो, जो, जो जरूरतमंद है उसके पास पैसा जाना चाहिए। ठीक है सर। अब जब आप प्लानिंग के बाद इंप्लीमेंटेशन पे उतरते हो तो भाई टाइम पे पैसा जाना चाहिए, ऐसा ना हो पैसा जा रहा है और बीच में से किसी ने निकाल लिया। सो मेक श्योर टाइम पे पैसा जा रहा है, कोई पिलफरेज और डुप्लीकेशन नहीं हो रही, एंड जो इंफ्रास्ट्रक्चर आपने बनाया दैट इज इफेक्टिव। तो ये मेन चीजें आपने ध्यान रखनी है, इकोनॉमी, एफिशिएंसी, इफेक्टिवनेस। सर इसमें इकोनॉमी कैसे है कि कम से कम खर्चा, इसकी कोई बात नहीं करी। एफिशिएंसी मतलब टाइम पे जाना चाहिए, there should be no delay in payment. Effective का क्या मतलब है? इंफ्रास्ट्रक्चर इफेक्टिव होना चाहिए। तो जो आपके ऑब्जेक्टिव होते हैं ना परफॉर्मेंस ऑडिट के, इकोनॉमी, एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस, उन्हीं को अगर आप यूज करके भी पॉइंट्स लिखते तो मोटा माटी आप भी इनके आसपास पहुंच सकते थे। ठीक है सर। अब सवाल आता है सर ये ऑडिट क्राइटेरिया में क्या आएगा? कहीं ना कहीं ऑडिट क्राइटेरिया में क्या आएगा? तो ऑडिट क्राइटेरिया अगर आप बुक के भी पॉइंट्स लिख दो तो वो कहीं ना कहीं इससे मैच कर जाएंगे। सबसे पहली चीज क्या आती थी बुक्स में? पॉलिसीज, प्रोसीजर, और उन्हीं को हम क्या बोलते थे? Standard operating procedure. तो ये कहता है ऑडिट क्राइटेरिया में सबसे पहले उन्होंने इसकी डेफिनेशन दे दी। ठीक है सर। इसमें ये कहता है आप यूज कर सकते हो standard operating procedure guidelines, which is the same thing which is given in the book. दूसरा हमने डिस्कस किया था सर, ये जो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स हैं, गाइडलाइंस हैं, ये अगर हमको समझ में नहीं आ रही तो हम एक्सपर्ट्स की मदद ले सकते हैं। तो एक्सपर्ट वाला इन्होंने यहाँ पे कोई पॉइंट दिया नहीं है, अगर आप लिख भी दे दो कोई, कोई दिक्कत नहीं है। अब एक्सपर्ट कैसा होगा, वो था आईआईटी वाला या आईआईएम वाला। आईआईटी, आईआईटी वाला क्या था सर? साइंटिफिक कोई डेटा अवेलेबल हो। अब साइंटिफिक डेटा की इसमें कोई जरूरत नहीं है, बट मैनेजमेंट लिटरेचर चल जाएगा। So the last point that you can cover is management literature, subject matter literature. तो यहां आपके दो तीन पॉइंट्स मैच हो जाएंगे। Now comes the last question of the day. This question is there in your question bank also. This is not a new question, but is a newly drafted question. अलग तरीके से ड्राफ्ट आया एकदम नागिन की तरफ। देखना सर क्या कहता है। CA Puranjay is performing the forensic accounting engagement involving the gathering of evidence. Sir question bank में कौन सा क्वेश्चन है? जो क्वेश्चन बैंक में क्वेश्चन दे रखा है ना, प्रोसेस ऑफ फॉरेंसिक अकाउंटिंग, जिसमें सारे स्टेप्स को एकदम डिटेल में दे रखा है, उसी में से एक स्टेप इन्होंने यहाँ पे पकड़ा है। ये कहता है आपको एविडेंस इकट्ठा करना है in relation to a suspected fraud of substantial amount of in a company. He has been appointed under the terms of contractual agreement with the company. Company operates in an electronic environment. While performing engagement, इन्होंने एविडेंस गैदर किया है। इन्होंने एविडेंस गैदर किया है किससे? कंपनी की ईआरपी से, यानी जो इनका सैप वगैरह रहेगा वहां से, कंपनी के ईमेल सिस्टम से, और भी बहुत सारा एविडेंस इकट्ठा किया है। But team has failed to keep care of the aspects such as keeping a record of each person in the team gathering the evidence, कि ये एविडेंस गैदर किसने किया यही नहीं पता। ठीक है सर।
Date and time of collection and storage of evidence, आप बताओ इसका क्या इंप्लीकेशन होगा फॉरेंसिक पे। तो मुझे बताओ फॉरेंसिक करते क्यों है सर? फॉरेंसिक का काम होता क्या है सर? फॉरेंसिक का काम ही तो यही है, फ्रॉड को पकड़ना और जिसने फ्रॉड किया उसके खिलाफ कोर्ट में एविडेंस पेश करना। लास्ट स्टेप यही तो होता है कोर्ट प्रोसीडिंग्स। तो ये कहता है आपने एविडेंस इकट्ठा करना होता है, ठीक है, उसके बेसिस पे रिपोर्ट देनी होती है जिसमें आप बताते हो अपने पूरे फैक्ट्स कि भाई कौन है, क्या फैक्ट्स हैं, किस तरह से फ्रॉड हुआ, ये सारी बात आप बताते हो। फिर आपका जो एविडेंस है वो कहीं ना कहीं कोर्ट में यूज हो जाता है। तो मुझे बताओ ऐसा एविडेंस जिसमें यही नहीं पता कि कब कलेक्ट हुआ, डेट भी नहीं है, टाइम भी नहीं है, यही नहीं पता किस बंदे ने कलेक्ट किया, क्या कोर्ट इसको मानेगी, क्या कोर्ट इसको एक्सेप्ट करेगी? The answer is no. यही बात आपने आंसर में लिखनी है, यही बात आपने आंसर में लिखनी है। तो देखो क्या कहता है, इन फॉरेंसिक अकाउंटिंग आप कहीं ना कहीं एग्जामिनेशन करते हो ट्रांजैक्शन की, ताकि आपको एविडेंस मिल जाए जो कि आप कोर्ट ऑफ लॉ में प्रेजेंट कर पाओ। जो टीम है वो एकदम स्मार्ट होनी चाहिए कि वो एविडेंस कलेक्ट करे and there should be a clear chain of events. इस दिन एविडेंस कलेक्ट हुआ, इस टाइम पे एविडेंस कलेक्ट हुआ, इस बंदे से एविडेंस यहां गया, इस बंदे से एविडेंस यहां गया, ताकि कहीं भी एविडेंस में कोई छेड़खानी हो, ऊपर नीचे हो, पकड़ा जा सके। There should be a clear chain of custody. If there are gaps in custody, court इसको मानेगा ही नहीं। तो टीम ने वो गैप्स को रहने दे दिया, टीम ने चेन ऑफ कस्टडी पकड़ी नहीं, so it will defeat the object of forensic audit and it can be challenged in court and become inadmissible. तो जो आप चाह रहे थे ना कि प्रैक्टिकल क्वेश्चन क्यों नहीं पूछ रहा icai ने, पूछ लिए, पूछ लिया icai ने। तो मैं आपको एक सिंपल बात बताऊं, हाँ सर सिंपल बात बताओ, हम दोनों एक ही टीम में हैं, हम दोनों एक ही टीम में हैं और इस बार हमको ना जीतना है। तो सर जीतने के लिए क्या करना है ना, मेरी बात समझना, मैं आपको एक छोटी सी बात बता रहा हूं। जब भी आप एमटीपी देखो आपको हमारी टीम के क्वेश्चंस मिलेंगे। सर टीम के क्वेश्चंस मिलेंगे यानी जो क्वेश्चंस ऐसे हैं जिनको आपने पहले देख रखा है या उनसे रिलेटेड बातों को नोट्स में देख रखा है, उनको सबसे पहले सेलेक्ट कर लेना, बोलना तुम भी हमारी टीम में आ जाओ, उनको आपने प्रायोरिटी पे करना है, ठीक है सर। तो ये प्रायोरिटी में क्या आएंगे, इसमें मैं बोल सकता हूं ऑल द एमसीक्यूज मोस्टली, ये क्योंकि अपने नोट्स से ही होंगे तो आप डायरेक्टली कर पाओगे। दूसरा आपके डिस्क्रिप्टिव में भी मैं आपको दे रहा हूं, चाहे कैसा भी पेपर आ जाए, कम से कम आपको 75 टू 80% चीजें मिल जाएंगी जो हमारी टीम की होंगी। आपने बस इन पे फोकस करके चलना है। जो बाकी, जो बाकी 20-25% है, क्योंकि पेपर ऐसा नहीं है ना कि 100 नंबर का आता है, पेपर कितने का आता है सर, 118 मार्क्स का। तो उस 118 मार्क्स में जो बाकी मामला बच गया, जो बाकी मामला बच जाता है इसके अलावा, उसको आप थोड़ा इग्नोर करके चलना, उसको टुवर्ड्स द एंड करना, उसके चक्कर में ये आती हुई चीजों को खराब नहीं करना। एक घंटा मैंने आपका ले लिया, बट I hope आपने काफी सारी लर्निंग्स इकट्ठी करी होंगी। I am sure कई बच्चों ने इन क्वेश्चंस को पहले देखा होगा तो उनके मन में आया होगा कैसे डील करके चलना है। तो मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश करी है to make you feel comfortable with these things, because ऐसी कोई हाई फाई चीज नहीं है। जो चीजें ऑलरेडी कर रखी है बस उन्हीं को ध्यान में रख के इनके साथ डील करना है, नथिंग स्पेशल टू बी।
एंड स्पेशल पता है क्या होगा, आपका रिजल्ट जब आप पास होगे। सो यूं ही खुशी खुशी मन लगाकर पढ़ते रहें, खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। Have an awesome day ahead. हमें राही ऑडिट के फिर मिलेंगे, चलते चलते लगे रहो।